हेलो दोस्तों, RSMSSB JE का नोटिफिकेशन यहाँ पे आउट हो चुका है। यहाँ पे टोटल एक हज़ार एक सौ ग्यारह पोस्ट है और इसमें आपके यहाँ पे जो एग्रीकल्चर वाली जो और सिविल की वैकेंसी थी उनको भी यहाँ पे पंचायत राज को इंक्लूड करके नोटिफिकेशन निकाला है, लेकिन एग्ज़ाम यहाँ पे सेपरेटली कंडक्ट करवाया जाएगा। तो ग्यारह फरवरी को आपका वैसे एग्ज़ाम होगा सिविल का, लेकिन पंचायत राज का डिग्री वाला जो पेपर है आपका वो आपका यहाँ पे ट्वेंटी थ्री फरवरी को होगा, degree plus agriculture mix. Okay, तो बाकी भी चीज़ें यहाँ पे मैं डिस बताऊंगा आपको, बुक्स वगैरह जो भी चीज़ें हैं सारी वन बाई वन आप देखते चलिएगा, सारी डिटेल यहाँ पे। अदर स्टेट अलाउ है यहाँ पे, ठीक है। और वैकेंसी का क्लासिफिकेशन आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि किस में कि, किस डिपार्टमेंट में कितनी सीट्स आई है, तो ये आप सामने देख लेना। और यहाँ पे पंचायत राज आपको लास्ट में विजिबल होगा, तो इसका जो मैटर है यहाँ पे अगर देखोगे आप तो यहाँ पे लिखा हुआ है सिविल प्लस कृषि, सिविल ऑब्लिक कृषि, तो ये दोनों की कॉमन वैकेंसी है। बाकी जगह आप देखोगे तो सिविल सिविल अलग अलग है। ओके, ठीक है। इसके अलावा जो आपके ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे तो आपको S S O I D पे लॉगिन करना है अपनी से, वहाँ से आपको पहली बार ओ टी आर करना है। अगर आपने पहले ओ टी आर कर रखा है तो आपका डायरेक्टली फिल हो जाएगा, ठीक है। सो ऑनलाइन आप S S O I D से आपके फॉर्म ईजिली फिल कर सकते हो। फ़ोटो वगैरह ज़्यादा ओल्ड मत लगाना, नई फ़ोटो ही अपलोड करना, ठीक है। और इसमें आपका जो है ओ टी आर का फीस लगेगा अलग से, अभी कुछ नहीं है, ठीक है। ओ टी आर के अला जिन्होंने पहले कर रखा है, जैसे आपने पहले कोई भी फॉर्म भर रखा है राजस्थान का, जिन्होंने ओ टी आर पहले किया हो उनका वापस से फीस नहीं लगेगी, सिर्फ जो नए करेंगे उनके लिए ही एप्लीकेबल होगी। यहाँ पे अगर आप आगे जाओगे तो यहाँ पे फिर कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन है कि S T, S C, O B C, E W S, general सबके कितने हैं यहाँ पे सीटें, ठीक है। और आपके हरिया जनजाति वाले और एम बी सी की भी पोस्ट यहाँ पे दी गई है। सो ये आप क्लासिफिकेशन को अच्छे से रीड कर लीजिएगा, आप जिस कैटेगरी से आते हैं आपका टोटल करके। वैसे मैं एक पीडीएफ दे दूंगा इसकी, जहाँ पे कैटेगरी वाइज भी इसको कंबाइंड करके आपको एक साथ, ठीक है। टीएसपी और नॉन टीएसपी दोनों को आप यहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। और इसके बाद में आपके लिए जो इम्पोर्टेंट बात है यहाँ पे, वैसे इसमें जो डिग्री वाले पदों पर डिग्री चाहिए और डिप्लोमा वालों पर डिप्लोमा चाहिए, तो एलिजिबिलिटी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, अदर स्टेट भी अलाउ है। आपके जो ई डब्ल्यू एस और S T S C caste certificate है वो आपका डेट का यहाँ पे मेंशन है, उसके हिसाब से थोड़ा सा देख लीजिएगा। वेतनमान पे लेवल यहाँ पे टेन है आपका, वही जो आ, बाकी से यहाँ पे पे ग्रेड आपका कम रहता है।
सो और ये यहाँ पे देखो आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, तो यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन लिखा हुआ है देवनागरी लिपि में लिख हिंदी का व्यवहारिक ज्ञान ज्ञान वगैरह, ये सब चीज़ें ज़्यादा वो इनको आपको कुछ नहीं सोच, ये आपने जैसे पहले आपके जो नॉर्मल है इसका कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिएगा एक तरह से, आपके टेंथ में हिंदी है आपका तो वो चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो आपके पास डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए। इसके अलावा एज रिलैक्सेशन की बात की जाए यहाँ पे, तो एज का क्या क्राइटेरिया है, अठारह साल आपकी हो जानी चाहिए एक जनवरी 2025 को, मैक्सिमम फोर्टी है। उसके बाद रिलैक्सेशन भी यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी को अलग अलग दिया गया है। ओके, इसके बाद में आपका यहाँ पे जो अट्ठाईस ग्यारह से सत्ताईस बारह तक आपके फॉर्म चलेंगे, तो आपको टाइम दिए गए टाइम पे ही भर देना है। फॉर्म भरते टाइम कोई गलती मत करना, वैसे तो करेक्शन का ऑप्शन दिया जाता है लेकिन बाद में आपके पैसे लगेंगे। एग्जाम आपका सी बी टी बेस होगा या फिर टैबलेट या फिर ऑफलाइन, ठीक है, तीनों यहाँ पे ऑप्शन दिए। अब देखते हैं बोर्ड क्या करवाता है। टैबलेट आधारित का मतलब ये होता है कि आपका जो पेपर होगा वो आपका टैब में दिखेगा और आपको ओ एम आर सीट भरनी है। तो पेपर आपको फिजिकल पेपर प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, उसके बजाय टैब आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। अभी इस पर फाइनल चीज़ें कह नहीं सकते किस तरह से रखेंगे चीज़ें, इसलिए यहाँ पे आपको ऑब्लिक लिखा गया है यहाँ पे, तो वो आपको बाद में पता चल जाएगी। सेकंड पॉइंट को यहाँ से आप थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि ग्यारह फरवरी, छः फरवरी से लेके ग्यारह फरवरी तक आपकी ये एग्ज़ाम करवाई दी जाएगी। पंचायती राज विभाग के कनिष्ठ अभियंता सिविल पब्लिक कृषि डिग्री के पदों पर अलग से परीक्षा आयोजित की जाएगी, जिसके परीक्षा के संबंध में बोर्ड द्वारा यथा समय पृथक से सूचित किया जाएगा। मतलब जो पंचायत राज वाली भर्ती है डिग्री की और एग्रीकल्चर की, इनके रिगार्डिंग इनका Syllabus, Exam Pattern जो भी रहने वाला है वो बिल्कुल आपको सेपरेटली मिलेगा, इससे अलग। ओके, ये सारी चीज़ें हैं। फॉर्म आपको एस एस I D से भरना ही है। यहाँ पे नॉर्मल बेसिक चीज़ें दी गई है जो आपकी पढ़ लेना आप, ठीक है। अब बात आता है थोड़ा सा Syllabus का अपना, ठीक है। तो ये आपका डिग्री का Syllabus है। Syllabus मैं आपको आगे अलग से दिखा दूंगा, थोड़ा सा तरीके से मैंने उसको मेरे हिसाब से बनाया है। यहाँ पे आपके देखो मैं बेसिकली समझा देता हूँ, चालीस क्वेश्चन राजस्थान जीके के आएंगे और अस्सी क्वेश्चन आपके सिविल के आएंगे। एक सौ बीस मिनट का टाइम होगा, एक सौ बीस ही नंबर होंगे, एक नंबर का क्वेश्चन एक, नेगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड हो गई आपकी, ठीक है। न्यूनतम उत्तीर्णांक फोर्टी परसेंट है, ये ओवरऑल पे लाई करता है, ना कि हर उसमें राजस्थान जीके में आपको ऐसा नहीं कि चालीस परसेंट वहाँ भी चाहिए, यहाँ भी ओवरऑल चालीस परसेंट चाहिए। वैसे भी कट ऑफ बहुत ज़्यादा जाती है तो इसका कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। उसके बाद में इतिहास, कला, संस्कृति, तो देखो हिस्ट्री आपकी पूरी है यहाँ पे, कला संस्कृति आपकी पूरी है, तो इतिहास और कला संस्कृति में कुछ नहीं छोड़ना, सारा Syllabus है। ज्योग्राफी में अगर आप बात करते हो यहाँ पे तो आपके जैसे एक दो टॉपिक है जो नहीं है, एक तो ऊर्जा नहीं है आपके, उसके बाद में आपका उद्योग नहीं है, तो ये दो टॉपिक आप बेसिकली याद रखिएगा जो आपके Syllabus में नहीं है। पॉलिटी में अगर बात की जाए तो आपके यहाँ पे एक क्वेश्चन आता पंचायत राज का, तो जो स्थानीय नगरीय स्वशासन है, वैसे तो इसमें नगर पालिका, नगर परिषद, नगर निगम आते हैं, लेकिन पिछली बार भी नगर अपने पंचायत राज में क्वेश्चन आया था, इसलिए आप पंचायत राज आपको पढ़ना है। ओके, इसके अलावा आपके यहाँ पे महिला आयोग, वित्त आयोग, न्यायालय, उच्च न्यायालय वगैरह ये सब आपके Syllabus में नहीं है, जो टॉपिक लिखे हुए बस वही आपको पढ़ने हैं। फिर आपका आ गया यहाँ पे syllabus B M C, F M, F M में आपके F M, F M, O C F और एच एम नहीं है। सर्वेइंग, एस्टिमेशन, कॉस्टिंग है आपका, उसके बाद इरिगेशन एंड हाइड्रोलॉजी है, टॉस और सोम है, सॉइल है आपकी, R C C, steel, city, AutoCAD, public health और हाईवे एंड ब्रिज। हाईवे में हाईवे है, रेलवे वगैरह मत, एयरपोर्ट वगैरह कुछ नहीं है आपका, ठीक है। फिर आता है आपका डिप्लोमा का Syllabus, पैटर्न सेम है, नॉन टेक का Syllabus बिल्कुल सेम है, लेकिन डिप्लो जो सिविल का Syllabus में थोड़ा सा चेंज है। यहाँ पे आपके पहले आता है बी एम सी टी, उसके बाद आपका आता है surveying, estimation, costing, SOM, R C C, irrigation and water, soil और आपका ऑटोकैड, ठीक है। ये इंजीनियरिंग ड्राइंग आपके Syllabus में नहीं है, ये तो पूरा नाम है इसका, बाकी ऑटोकैड है वो सिर्फ। फिर आपके बाकी ब्रांचेस के Syllabus है वो आप आपके हिसाब से देख लीजिएगा। अब मैं आपको आगे कुछ चीज़ काम की दिखा देता हूँ। हाँ, तो मैं आपको एक पीडीएफ दे रहा हूँ, इसके जो इसको डाउनलोड कर लेना आप, ये वाली। यहाँ पे मेरा पूरा एनालिसिस भी है जिसका एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाया हुआ है। तो यहाँ पे देखो 2016 में कितनी वैकेंसी आई थी, किस कैटेगरी की, वो आपको दिख जाएगी। 2020 में कितनी वैकेंसी थी वो आपको डिटेल मिलेगी, 22 की डिटेल है, और उसके बाद में यहाँ पे कट ऑफ की डिटेल है। 2016 में क्या कट ऑफ रही थी, 2016 में नॉन टीएसपी की क्या कट ऑफ थी, 2020 की cut off, TSP non TSP, 2020 की डिप्लोमा की कट ऑफ, डिग्री की कट ऑफ, सेम 2022 में डिग्री कट ऑफ, उसके बाद डिप्लोमा की cut off, TSP and non TSP. Number of form 2016 में कितने भरे गए, 2020 में कितने भरे गए, 2022 में कितने भरे गए, क्या कंपटीशन रहा था, और ये देखो Syllabus का। तो देखो आप ये वाली Syllabus की फ़ाइल मेरी डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पे आपको अलग से क्या मिलेगा चीज़ें वो मैं समझा देता हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने साफ साफ लिखा हुआ है ऊर्जा उद्योग सहकारिता Syllabus में नहीं है, तो आपको एक तो आइडिया लग जाएगा क्या टॉपिक नहीं पढ़ने हैं आपको। अगर आप टेक्निकल के Syllabus में भी जाइएगा तो यहाँ पे मैंने साफ साफ लिखा हुआ है dimension analysis, model history, boundary layer, ये Syllabus में नहीं है। इसी तरह से आप जब सर्वेइंग पढ़ोगे तो यहाँ पे कर्व एंड फोटोग्रामेट्री आपके Syllabus में नहीं है।
इसी तरह से आप जब इरिगेशन हाइड्रोलॉजी में जाओगे तो यहाँ कौन कौन से टॉपिक नहीं है वो भी क्लियरली मेंशन है। इसी तरह से आप एस सॉम में भी यहाँ पे टॉपिक मेंशन है, स्ट्रक्चर एनालिसिस के टॉपिक मेंशन है। बाकी सब्जेक्ट भी आप एक बार अच्छे से देख लीजिएगा। वैसे मेरा डिटेल वीडियो उस पर अवेलेबल है कि कैसे आपको पढ़ना है, कौन सी बुक्स रेफर करनी है, वो एक बार ज़रूर देखना। इवन डिप्लोमा का भी मैंने यहाँ पे सब कुछ लिख रखा है कि कौन से टॉपिक है कौन से नहीं है, ठीक है। इसके बाद ये आपका प्रीवियस पेपर का एनालिसिस है कि आपके कब कितने किस किस शिफ्ट में क्या क्वेश्चन पूछे गए किस सब्जेक्ट से, वो सारा। इवन यहाँ पे मैंने राजस्थान जीके का भी इंक्लूड किया गया है, ज्योग्राफी, आर्ट, कल्चर, पॉलिटी, ठीक है। उसके बाद में आपका यहाँ पे एनालिसिस भी है कि डिग्री 2022 में किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे। स्टेटमेंट बेस्ड आठ क्वेश्चन थे, न्यूमेरिकल बाईस थे, करेक्ट इनकरेक्ट स्टेटमेंट दो थे, असर्शन रीजन था, इमेज बेस्ड क्वेश्चन थे, I S code based और डायरेक्ट थ्योरी। इसी तरह डिप्लोमा का भी एनालिसिस है यहाँ पे। पेपर सोर्स, राजस्थान जीके का पेपर कहाँ से आया था, डिग्री का पेपर कहाँ से आया था, वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिख रखी है। आप पूरा वीडियो देखना तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं आपको पता है पीवाईक्यू से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रिपीट होते हैं। पीवाईक्यू का पैटर्न एक बार आपने कैच कर लिया आपको समझ में आ जाएगा कहाँ से क्या पढ़ना है। तो जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं प्रीवियस ईयर पेपर की ये बुक ले सकते हो। इसमें सौ प्लस आपके एक सौ दो पेपर है टोटल इस बुक में अभी की डेट में, और जो इसमें आपको सारे पेपर आपके मिल जाएंगे और ये सब्जेक्ट वाइज है, चैप्टर वाइज। तो आराम से जो चैप्टर पढ़ रहे हो उसी के पीवाईक्यू लगा लिए। तो कम से कम दो से तीन बार इस बुक को मिनिमम लगाना पहले, फिर आप गुप्ता एंड गुप्ता और ये पी वाई क्यू जो भी आपका मन करे वो लगा सकते हो, ठीक है। ये बुक आपको online Amazon, Flipkart and shops पे भी मिल जाएगी और डायरेक्टली आपको जो आप सिविल की गोली में कांटेक्ट भी कर सकते हैं। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर दे रहा हूँ। साथ ही साथ अगर आप डिग्री से हो तो टेस्ट सीरीज भी आपके लिए अवेलेबल है सिविल की गोली एप्लीकेशन पे। आप दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो किसी भी इंफॉर्मेशन के लिए। सो थैंक यू. आपका कोई भी अगर सवाल है तो आप एक बार कमेंट में पूछ सकते हो। अदर स्टेट वाले जो कुछ स्टूडेंट पूछ रहे थे, मेरे को मैसेज भी किया था कि सर फॉर्म भरना चाहिए नहीं भरना चाहिए। सो, अगर आपको राजस्थान जी के आपने पढ़ रखी है तो आप भर सकते हो। अगर आपने राजस्थान जी की नहीं पढ़ी हुई है तो आप फॉर्म मत भरना, क्योंकि कट ऑफ काफ़ी हाई रहती है, बिना राजस्थान जी के के आप नहीं निकाल पाओगे, ठीक है। टेक्निकल में आप कितने नंबर ले आओगे, फिर भी पूरे में से पूरे तो ला नहीं सकते। कट ऑफ का कोई भरोसा नहीं है कितनी ज़्यादा कम जाएगी ज़्यादा जाएगी। इस बार वैसे ही वैकेंसी कम है तो कट ऑफ बहुत हाई जाने की संभावना है ऑलरेडी। बाकी पेपर लेवल पर डिपेंड करेगा। तो अदर स्टेट वाले इससे अच्छा है कि और भी जो अपॉर्चुनिटी आई हुई है उस पर ज़्यादा फोकस करें, like that R R B J E and बाद में एस एस सी भी आ जाएगा, जो भी है। बाकी आपकी मर्जी है, जैसा आपको ठीक लगे। बाकी मेरे हिसाब से टाइम वेस्टेज होगा आपका, इसलिए आप अदर एग्जाम पे ज़्यादा ध्यान दीजिए यहाँ पे। Thank you. आपका कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे मैसेज में पूछ लीजिएगा।